तो गाइस तो कैसे हो आप लोग उमीद है कि आप सब ठीक ठाक होगे वेलकम तो थे पाकिस्तानी ब्रोज रियक्शन सौगात आपका हमारी कोड ब्रैंड न्यू थमाकेदाच जाकास मस्दा ब्ला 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 वीडियो में तो आप महारा जो पैग्अप चैनल लवसका लिए दिया गया उसको सब्सक्राइब कर लो इतके बाद उस पर रैगूलर वीडियो जाएंगी मतलब ट्रेलर मतलब फिल्म की सीम्स या मतलब वो करेंगे बैकप चैनल है वो इसलिए बनाया के मतलब हमारा चैनल है थोड़ा बल कविलों कि मतलब में मतलब कर रहे तो वीडियो अच्छुन लार्जिस्ट फिलियर इंडिया नार जेतम इLIE मतलब देट ना को चाभड हो मतलब से पहले नम्र बोल्ली वोड हो गी होगा सिंपल लाट है और होगा मुझे नहीं बता कौन से हैं सो काउंट डाउन करते हैं बिढ़ा किसी दे दी गए 3 to 1 and start अगर आप हमारी वीडियो देख दिया रहे हैं तो आपको यह तो पता ही होगा कि बॉलिवुड दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी और सबसे ज्यादा फिल्मों का उत्पाधन करने वाली फिल्म इंडस्ट्री है अब जैसे कि आपको पता ही होगा कि भारत में बॉलिवुड के अलावा भी कई फिल्म इंडस्ट्रीज मौजूद हैं जो कई वर्षों से काफी बहतरीन प्रदर्शन करती आ रही है फिल्मों के अत्पाधन और कमाई में भी वो काफी आगे आ चुकी है क्या आपको पता है बॉलिवुड के अलावा भारत में सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्रीज के बारे में अगर आप भी जानना चाते हैं इस बारे में तो वीडियो में आंते तक बने रही है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको रू बरू कराएंगे भारत के दस सबसे बड़े फिल्म इंडस्ट्री से तो दोस्तों ये वीडियो तो है पूरा ग्यान का पिटारा लेकिन इस बड़े इस बंदे की स्माइल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जो भारतिय सिनिमा का एक हिस्सा है जिसकी फिल्मे ओडिया के कटक की भाषा ओडिया पर आधारित होती है ओडिया फिल्म इंडस्ट्री की शिरुवात 1936 में होई थी जब इसमें भारतिये लोक कथा रामायन की कहानियों पर आधारित फिल्म में बनाई जाती थी जो काफी प्रसिद्ध भी हुई ओडिया फिल्म इंडस्ट्री भले ही एक स्थानिय भाषा वाली फिल्म इंडस्ट्री हो लेकिन फिर भी उन्नती और फिल्मों के मामले में ये पीछ नहीं है इसका नाम ओडिया और हॉलिवुड के नाम को मिला कर बनाए गया है वार आवाराट इस भीजन अछ जदरी है लेकिन फिर इस यह कुछ फिल्मों में अ जे कि सब्सक्राइब दो आवÄनी तक्याले का जी दीजित वारेत्व वारेत्थी ंवलाइस्य शकल सब्सक्व different वह घरत की थार्यानी अडेश्टीर से और वारेत्टीर वेड़ों पंजाबी इस वे प्पादने पहले कि वकल से पर्फशसें भरते बहुत में इस स्थेख okay मुझाबी आपक्स अप्रों कि अप्षान की आपे जाता था इंग्जाबी इस प्पांडे के और बहुत प्पांडे के अतल में पसंद किया जाता है और अब क्योंकि ये एक भाशा पर निर्धारिद फिल्में बनाती है इसलिए इसे दर्शकों तक पहुष्टे में समस्याएं तो होती ही है लेकिन फिर भी ये भारत की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्रीज में से एक बन गई है बोच्पुरी सिनेमा भारत की सबसे तेजी से बढ़ने वाली फिल्म इंडस्ट्रीज में से एक है भोच्पुरी फिल्मों को केवल भारत के बिहार जैसे राजियों में ही नहीं बलकी उत्तरी अमरिका, यूरप और इश्याति कहीं हिस्सों में भी देखा जाता है इसे कारण यह बहुत पिल्मों कि तेजी से खायाएं अमर्दारी बे। बोच्पुरी इंडस्टंडर्ध इंडस्ट्रिश जदी आप को अपनी एक्शन और कॉमडी फिल्मों के लिए जाता है फिल्मों में इस्तेमाल होने वाले मोशन ग्राफिक्स इन फिल्मों को काफी रोचक बना देते हैं भोजपुरी सिनिमा आज अपनी लगातार प्रगती और कमाई की बाद भारत की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्रीस में से एक बन गई है अच्छे इतर ही आए से कपल में बन गई है बंगाली सिनिमा की पहली फीचर फिल्म उन्निस और बढ़ रहा है बंगाली सिनिमा भरत ये सिनिमा का ही एक हिस्सा है जिसमें बंगाली भाषा में निकाली जाती है बंगाली फिल्म इंडस्ट्री हर साल सतर से सौ फिल्में निकालती है जो 2,15,15 करोड के बजट पर बनाई जाती है इसने 2013 में लगभग 100 करोड तक की कमाई की थी इसलिए भरत की सातवी सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री है 6. मराठी फिल्म इंडस्ट्री मराठी फिल्म इंडस्ट्री भी भारतिय सिनिमा का एक हिस्सा है जिसमें फिल्में मराठी में निकाली जाती है जैसा कि महराश्ट्र को फिल्मों का हब माना जाता है इसलिए वहीं से निकली मराठी फिल्म इंडस्ट्री भी काफी तरक्की कर रही है मराठी फिल्म्स की 500 से जदा स्क्रीन्स बंबई में मौझूद है जो इनकी बड़ी सफलता का एक कारण भी है मराथी सिनमा की पहली फिल्म 18 मई 1912 को रिलीज हुई थी मराथी फिल्म इंडस्ट्री की पहली टौकी फिल्म 1922 में आई थी श्वास और हरीचंद्र फैक्ट्री कुछ ऐसी फिल्म में थी जिसके कारण ही शयद आज ये दो हजार करोड की इंडस्ट्री बन गई है अगर आपको यवीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइ ज़ूर करें पांच गननदा सिनमा कंड़ जिनमा के नाम से वी जाना जाता है व की लगाए बहुत जिखी है मैं वे खुरुज़ना नियरेक्टर वायिवी राओदे वरा बनाय गए फिल्म थिल्म थी जगा riche जब में भी ने बहुत फिल्म वे बहुत लोट गए निकलती हैं और पसंद भीगी जाती हैं आज की समय में करनाटक और वेंगलूरू में कंणर सिनेमा द्वारा हर साल लगभग सौ से बेज ज्यादा नई फिल्मे निकाली जाती हैं ये भरत की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्रीज में से एक है चार मॉलीवूड मल्यालम शेष्टा के लिए इससे दुनिया भर में जाना जाता है मल्यालम सिनेमा की पहली फिल्म 1908 में डारेक्टर एसन और टानी के निर्देशक में बनी जिसका नाव था बालन कमाई के मामले में भले ही मल्यालम फिल्में इतनी आकर्षित ना करती हूं लेकिन अगर उनकी प्रस विल्म इंडस्री द्वरा बनाएगे फिल्म्स काफी हद तक के अष़ित रखो अधिए धर इस खासियत और प्रसदी के कारान्य ये भारत की चौत ही सबसे बड़ी फिल्म इंडस्री है तिन एस तीन ए तेन प्टोली ओडं़े आम जाता है यह यह विए यह ए-टविजाव जो फिल्म है जो एक तरफ सीथा और उनसे तरफ सगंडा तेलेगू वोट में जाता है क्योंकि नहोंने ही त्यल्य निकाली थी यह फिल्म उत्पादन के माव्में में सभी को पीछे छोड़ देती है क्योंकि तेलगु सिनमा के पास सबसे बड़ी फिल्म प्रेड्यूसिंग फेसिलिटी के होने का गिनेज वर्ल्ड रिकॉर्ड है ये काफी अधिक पैसा कमाने वाली फिल्म इंडस्ट्री है जिसके देश भर में अठाइसो से भी जादा थियेटर्स मौजूद है तेलगु सिनमा द्वारा ही निकाली गए फिल्में जैसे बाहु बली टू और साहू जिन्होंने अठाइसो दस करोड और छेसो करोड तकी कमाई की है ये भारत की सबसे प्रसिद और बड़ी फिल्म इंडस्ट्रीज में तीसरे स्थान पर है किमान अभीनेता जन्हें उनकी एक्शन सीन्स के लिए जाना जाता है तमिल सिनमा की ही दिन है और ये एशिया के सबसे ज्यादर रोपय प्राफ्ट करने वाले अभीनेößता है और एक और अभिनेता जिनका नाम है कमल हुसेन जिनके पास बेस्ट आक्टर के सबसे ज्यादा नैशनल आवार्ड्स हैं वो इसी सिनिमा तमिल सिनिमा की तमिल लाडू और पॉंटिचेरी में ही 1512 से भी अधिक फिल्म स्क्रीन्स हैं केवल 2017 की आखड़ों को ही देखें तो तमिल सिनिमा ने 198 फीचर फिल्म्स निकाली हैं जिसमें इसने 4250 करोड से भी ज्यादा की कमाई की है इसलिए ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री है एक बॉलिवूड अब चलिए जान लेते हैं भारत की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री की बारे में जिसका नाम तो शायद आप सब जानते ही होंगे जो है भारतिय सिनिमा जिससे हम बॉलिवूड के नाम से भी जानते हैं बॉलिवूड भारत में सबसे ज़यादा फिल्मों का उतपातन करने वाली घारतिय फिल्म इंडस्ट्री José अगर कमाई के मामले में देखा जाए तो बॉलिवूड बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है 2017 में बॉलिवूड के दुवरा 365 फिल्में निकाली गए जिससे इसे 75500कृ कॉमई कारण ही दूछा दूसरी और भारत के बड़ी फिलम इंड़स्ट्री है आपको एलगता है ऐसी कौ cleric union millों कि धारते हैं जो भारते जो कमेंसे जिसी पहुल से जो मिलते हैं जरू सिनी निकल सकती हैं हमें कुमें जरूर कुमें जरूर बताएं तॉप्टन हिंदी पर धन्यवाद यह तम इले यह जुट सेकंड नूबर पर थी न हमने सारी डब में देखिए हैं हमें मतलब तमिल नहीं समझ आथी हैं हैं तो सब को तमिल समय था पहले से बात वह तो सब की मोविस तारी मैं मैं दो समझ दो कनेडा या कनेडा मुझे कुछ बहुंट मैं मैं बहुति करते हैं यह चाले पर आगे निकलने का इक मुझे यह पॉजिटिव पॉइंट नजर आ रहा है कि या बाव बली को देख लो आपको एक्ट आचा उसके बाद आप मतलब यह बहुत अच्छे एक्टर एक्टर है और मुवी मतलब एंडिंग थोड़ी उनकी खराब हो जाती है, एंडिंग थोड़ा वो उस तरीके से समझा नहीं पाते हैं, लेकिन अब भी वह जो जो नियूब मूविज आ रही है, उसमें समझा रही है, शुरूपे एंडिंग में कुछ समझ दिया है, जैसे अलोग अरजन की थी शन अप सय यहां पर मिलता है कि यह आनलाइन मुवी रिलीस करते था है यूट्यूब इनके बाकाइदा चैनल बने में इस पर रिलीस करते है दो दो सो धड़ दो सो तिन-टी सो मिलियन पर व्यू जाते है गोल मैंने देखें गोल्ड माइंज टैली फिल्म है उस पर जा तुझे सारी मू मूवीज मतलब बनाई है साल में और उसकी कमाई अब मैंने कमाई ज्यादा थी थी ज्यादा लेकिन यह कि यह इतनी ज्यादा मूवीज निकाल दे नहीं है पंजाबी मतलब कुछ जिस्तर आप देख कम लार्जिस्ट का मतलब यह है कि मतलब जो सबसे ज्यादा मूवीज न तो यार बहुत ही मतलब माज़े हमें तो मतलब परसनली जो है मुझे तैलो को पसान्द है उसके बाद बॉलीवूड और पंजाबी यह मेरे दो फैवरिट यह सबसे जादा यह सारे हमने डब में देखे हैं हमें नहीं पता ही कौन से पीछे से लैंगविज हो बने हैं तो मतल स्टोरी वाइज होते हैं तो यह इदर ही वीडियो खतन करते हैं अगर को कोई अच्छी लगते तो आप वह कॉमेट सेक्शन में बता हैं और हो क्या वीडियो अच्छी लगे तो अच्छी लगे तो लाइक लाइक च्छा कर देना अब चैनल सब्सक्राइब बखिले हैं मिलते हैं एक सुने मने बहुत अच्छी लगते हैं अल्ला हाफिज नमस्ते हैं और सास्रे अगात